Sized का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sized को दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे साइज़ किया गया हो या जो साइज़ किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Sized कह सकते हैं। इसके अलावा Sized जो है वो साइज़ का past tense और past participle होता है, यानी कि साइज़ की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Sized. और साइज़ का अर्थ होता है लगाना, परिमाण बांधना, सजाना, नापना, छाँटना, आकार के क्रम में रखना, यानी कि जैसे सबसे पहले सबसे बड़े आकार का रख दिया, फिर उससे छोटे आकार का या फिर उससे छोटा, या इसका उल्टा भी आप कर सकते हैं, सबसे पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो इस क्रम में किसी चीज़ को रखने को भी साइज़ कहा जाता है। इसके अलावा इसका अर्थ होता है सरेस लगाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने बहुत जल्दी स्थिति को आकार दिया, तो आप कहेंगे he sized up the situation very quickly, he sized up the situation very quickly. या अगर आप ये कहना चाहें कि अधिकांश पोशाक पैटर्न बच्चों के लिए आकार के होते हैं, तो आप कहेंगे most costume patterns are sized for children, most costume patterns are sized for children. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने जल्दी से स्थिति को आकार दिया, तो आप कहेंगे she quickly sized up the situation.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।